मेरे प्यारे देश्वासियों, अगले महने इस समाई तक पेरिस ओलेम्पिक शुरू हो चुके होंगे। मुझे विश्वास है कि आप सब भी ओलेम्पिक खेलों में भारतियों खिलाडियों का उत्सा बढ़ाने का इंतजार कर रहे होंगे। मैं भारतिय दल को ओलेम्पिक खेलों की बहुत बहुत सुप्रामनाई देता हूँ। हम सब के मन में टोक्यो ओलेम्पिक की यादे अब भी ताजा हैं। टोक्यो में हमारे खिलाडियों के प्रदर्सन ने हर भारतियों का दिल जीत लिया था। टोक्यो ओलेम्पिक के बाद से ही हमारे एकलिट्स पैरिस ओलेम्पिक की तैयारों में जीजान से जुटे हुए थे। सभी खिलाडियों को मिला दे तो इन सबने करीब 900-900 इंटरनेशनल कंपेडिशन में हिस्सा लिया है। यह काफी बड़ी संख्या है। साथियों पैरिस ओलेम्पिक में आपको कुछ चीजें पहली बार देखने को मिलेगी। शूटिंग में हमारे खिलाडियों की प्रतिवा निखर कर सामने आ रही है। टेबल टेनिज में मैन और विमेन दोनों टीमें क्वालिफाई कर चुकी हैं। भारतिय शॉटगन टीम में हमारी शूटर बेटियां भी शामिल है। इस बार कुस्ती और गुडस्वारी में हमारे दल की खिलाडी उन केटगरीज में भी कम्पिट करेंगे जिन में पहले वे कभी शामिल नहीं रहे। इससे आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि इस बार हमें खेलों में अलग लेवल का रोमांच नजर आएगा। आपको ध्यान होगा कुछ महिने पहले वर्ल पारा एथलेटिक्स चेंपियनशिप में हमारी बेस परफॉर्मंस रही है। वहीं चेज और बैल्मिंटन में भी हमारे खिलाडियों ने परचम लहराया है। अब पूरा देश यह उमीद कर रहा है कि हमारे खिलाडी आलेम्पिक्स में भी बहत्रीन प्रदर्शन करेंगे। इन खेलों में मैडर्स भी जितेंगे और देश वाचों का दिल भी जितेंगे। आने वाले दिनों में मुझे भारतिय दल से मुलाकात का अवसर भी मिलने वाला है। मैं आपकी तरप से उनका उत्सावर्दन करूंगा। और हाँ इस बार हमारा हैश्टेग चीरफर भारत है। इस हैश्टेग के जरिए हमें अपने खिलाडियों को चीर करना है। उनका उत्सा बढ़ाते रहना है। तो मोमेंटम को बनाए रखिए। आपका ये मोमेंटम भारत का मैजिक दुनिया को दिखाने में मदद करेगा।